हाय एवरीवन, आज मैं बना रही हूँ sprouted dal, जो कि बहुत ही ज़्यादा healthy, एनर्जेटिक और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। इवन बच्चे भी इसके आधा कटोरी या कुछ दो तीन चम्मच ही पियेंगे ना, तब भी बहुत ही ज़्यादा एनर्जी मिल जाएगा। तो इसी तरीके से आप अपना चॉइस का छिलका वाला दाल मिक्स कीजिए, जितने भी वेराइटीज़ आप ऐड कर सकते हैं। फिर मैंने ऐसे करके यहाँ पे राजमा भी ऐड कर दिया और दो चार वॉश करने के बाद मैंने सिक्स आवर्स तक इसको भीगने डाल दिया था। फिर यहाँ पे मैंने अगेन वॉश कर लिया भिगोने के बाद। फिर यहाँ पे मैंने वाइट सा एक कपड़ा ले लिया, तो उसमें मैंने दाल को इस तरीके से डाल दिया है। आप चाहेंगे तो चुन्नी दुपट्टा कुछ भी ले सकते हैं। फिर इस तरीके से आप बांध लीजिए और बांध के हम कहीं, मैं तो टैप पे ही लटका रही हूँ, जैसे मम्मी, मेरे मम्मी और दादी वगैरह करते थे, तो उसी हिसाब से। फिर मैंने वन नाइट छोड़ा था, फिर दूसरे दिन भी मैंने छोड़ दिया। फिर शाम को मैंने देखा तो इस तरीके से sprout ऑलरेडी आ चुका था। बट आपको चेक करते रहना है क्योंकि आपके एरिया का वेदर कैसा है। यहाँ पे हमारा ज़्यादा गर्मी नहीं है, तो मैंने एक रात और एक दिन पूरा रख दिया, तो इतनी अच्छी तरीके से sprout आ चुका है। सो अब दाल का recipe स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऑनियन, ग्रीन चिली और टमाटो को इस तरीके से चॉप कर लिया। वाला मिक्स दाल जो है ना, सिंपली आप इसका सूप भी पियेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा एनर्जी मिलेगा। यहाँ पे मैंने चना, मटर, काली दाल, राजमा, फिर रोंगे की दाल, फिर सोयाबीन सब मिक्स कर दिया था। सो इसी तरीके से मस्टर्ड ऑयल में मैंने बेसिक मसाला ऐड कर दिया, जीरा, धनिया, फिर मेथी, अजवाइन वगैरह डाल दिया। मेथी और अजवाइन को स्किप मत कीजिए, ये ज़रूर डालना है आपको। बिल्कुल हम सिंपल वे में बनाएंगे, कोई तबीयत भी नहीं बिगड़ेगा, इससे उल्टा बहुत ही ज़्यादा एनर्जी मिलेगा आपको। ये देखिए, फिर मैंने यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी, नमक और थोड़ा सा red chilli powder ऐड कर दिया। तो यहाँ पे आप लहसुन अदरक को कूट के भी ऐड कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे readymade ginger garlic paste add कर रही हूँ। इसी तरीके से अच्छी तरह से हमें सौते करना है। सो यहाँ पे मैंने टमाटर भी ऐड कर लिया। फिर अच्छे से मिक्स करके हम थोड़ी देर के लिए भून देंगे, बहुत ही ज़्यादा भूनना नहीं है, बस थोड़ा सा भून लिया। फिर यहाँ पे मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड कर लिया। ये देखिए फ्रेंड्स, इतना तक हो गया। तो अगेन ये sprouted dal जो है अगेन दो चार बार आपको वॉश करना है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा ग्रीसीनेस आ जाता है ना। तो फिर अच्छे से मिक्स कर लिया, थोड़ी देर भून लिया, अगेन इसको अच्छी तरह से चलाया।
और इसमें जितना पानी आपने डालना है ऐड कर लिया। तो फिर अब इसको कुकर को बंद करना है। मैंने इस पे ना सात आठ विशल दे दिया है, क्योंकि मैंने सिर्फ छः घंटे तक ही दाल को भीगने डाला था ना, तो आपको ओवरनाइट भीगने डालना है। दाल हमारा रेडी हो गया। मैंने हरा धनिया को इस तरीके से चॉप कर लिया। बिल्कुल अच्छा खुशबू और एनर्जेटिक फील हो रहा है दाल को देखते ही। और इस तरीके से मैंने गार्निशिंग कर दिया। ये देखिए हमारा healthy tasty एनर्जेटिक दाल बिल्कुल रेडी हो गया। थोड़ा सा देसी घी मैंने ऐड कर लिया यहाँ पे। सो, ये वाला दाल जो है ना, हमारे बच्चे, हमारे respected senior citizens, ladies, gents, जवान सबके लिए बेस्ट है। सो, जल्दी से इंजॉय कीजिएगा। Thank you.